हम आगे अपने लैप्टॉप की स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं अपने ब्राउजर के होम पेज पर हूँ और सबसे पहली वेबसाइट जिसके बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा लेकिन उसको बताने से पहले मैं तोड़ा सापको यह बता देता हूँ क तो डिवाइस फिंगर प्रिंटिंग के हम बात करते हैं तो इसके बारे में विकीपीडिया क्या गयता है यह देखते हैं तो डिवाइस फिंगर प्रिंटिंग क्या है किसी भी मशीन की जो है इंफरमेशन को कलेक्ट करते हैं तो उसको बोलते हैं डिवाइस फिंगर प्रिं वो रहेगा device के साथ browser fingerprint तो browser fingerprint क्या है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि browser fingerprint हम किसको बोलते हैं यहाँ देखिए collected specifically by interaction with web browser तो हम web browser से interaction करके जब भी कोई information वो हम interact करते हैं वो हमारी information collect करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं browser fingerprint तो जैसे अभी मैं internet browse कर रहा हूं तो definitely जब इंटरनेट ब्रॉस कर रहा हूं तो यह क्या कर रहा होगा मेरी कुछ ना कुछ information वो ले रहा होगा अब information ले रहा है लेकि मुझे कैसे पता लगेगा कि मेरी information ले रहा है या नहीं ले रहा है तो मैं क्या करता हूं यहाँ पर एक website पर जाता हूं आपको दिखाता हूं Am I unique तो यहाँ पर क्लिक कर लेता हूं तो देखे view my browser fingerprint तो जैसे मैं यहाँ पर view my browser fingerprint पर जाता हूं तो आप नीचे देख सकते हैं कितनी सारी information जो है यहाँ पर दिखा रहा है तो इसमें से कुछ एक information जो है वो impactful है मेरी system के लिए मेरी machine के लिए जैसे user agent क्या है जो रेड में आप देख रहे हैं यह सारी की सारी जो है harmful हो सकती है जरूरी नहीं है कुछ एक false output भी आपको दिखाएगा यह तो देखे कितनी सारी information इसने दे दी मुझे content की language जो है English है agency list of fonts Java enabled है या नहीं है इनेबल नहीं है false कर रहा है इस ने device की memory जो है memory दिखा रहा है तो काफी सारी information जो है आपको यह दिखने से मिल जाएगगा तो अब यह information हमारी निकालता कैसे है कैसे इंफोर्मेशन जो है इसके पास में जया रही है तो इसको जानने के लिए मैं एक उफ्ट ुर्फ शयट पर यहाप ke z it करता हूं तो आपको पता लग कर जाएगा कि यह जो information मेरे पास यहां पर आई है यहां से निकल के आई है तो इसने information जो है वो कहां से ली और कैसे ली तो उसके लिए मैं एक website हो रहा है यहां पर चला जाता हूं लिखता हूं click click और फिर से click तीन बार click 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 dot click काफी अजीब नाम है चलिए एंटरबस करते हैं तो देखते हैं क्या open होता है यहां तो देखिए क्या आ गए यहां पे blank screen आई है please click the button ओके यह testing के लिए मुझे दिखाएगा कि कैसे browsers जो है मेरी fingerprint जो है वो collect करते हैं तो मैंने बटन पर क्लिक किया तो friends आप यहां पर देख सकते हैं कि subject click the button अब मैं यहां पर cursor लेके जाता हूं subject has moved the cursor to the top left area of the window ओके यहां पर लेके जाता हूं यह क्या बोल रहा है तो आप सुन भी सकते हैं यह बता भी रहा है कि क्या information जो है मेरी collect की जा रही है कैसे collect की जा रही है तो सारी की एक am I unique जो है यह हमारे क्या कर देते हैं हमें बताती है कि browser जो है हमारी क्या क्या information जो है वो लेते हैं अब खून-कून सी information जो है वो ले रहे हैं उसको जानने के लिए वो कैसे लेते हैं यह practical मैंने आपको दिखाया click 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 dot click में आप जाएंगे तो वहां से आपको पता लग ज करेंगे उसका नाम है browser leaks तो browser leaks.com पर जाते हैं तो यह देखिए क्या क्या information जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने ही system के बारे में तो मैं जाता हूँ IP address में तो यहां से मेरे फॉंट फिंगर प्रिंटिंग देखते हैं यह देखिए तो कौन-कौन सा फॉंट जो है वो मैं यूज कर रहा हूँ या किया है तो सारी की सारी information आपको जो है वो अपनी system की screen पर मिल जाती है तो friends काफी interesting है यह website जो मैंने आपको बताई है उम्मीद करता हूँ आपको आज का explore कीजिए खोल के देखिए अपने system पे क्या-क्या information reveals होती है तो वीडियो पसंद आई है तो like कर दीजिए चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजिए तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए topic के साथ तब तक अपना खयाल रखे तिल दन गुड़ बाई